अस्सलाम वालेकुम कैसे हो गाइस? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे, अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। दोस्तों बता दूँ कि बहुत सारे अपडेट आए हैं, बहुत सारे ख़बरें हैं सऊदी से। आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना, आपके ही काम का और आपके ही लिए वीडियो है ये। दोस्तों बता दूँ कि अभी सऊदी में सऊदी गवर्नमेंट ने एक अनाउंसमेंट जारी किया है, एक अपडेट दिया है कि जो लोग भी यहाँ काम करते हैं, वो चाहे कंपनी में हो या कफ़ील के पास हो, वो कहीं भी काम करता है तो वो अपने कफ़ील या किसी के पास से दूसरे जगह काम करता है। जैसे मान लीजिए बाहर काम करते हैं, अपने कफ़ील को छोड़ के या कंपनी को छोड़ के बाहर काम करते हैं। मिसाल के तौर पर मान लीजिए आज़ाद की तरह, आज़ाद के जैसे काम करते हैं तो उनको अगर पकड़ लिया जाता है, पकड़ा जाता है यहाँ, अगर पुलिस पकड़ लेता है तो उसको जुर्माना होगा, भारी भरकम में जुर्माना पे करना पड़ेगा। और यहाँ तक कि कहा गया है कि पाँच छः महीने का जेल भी हो सकता है, उसके बाद डिपोर्ट करके उसके मुल्क भेज दिया जाएगा। तो दोस्तों, मैं बता दूँ, आप इस तरह से ना करें। आप जिसके पास आए हैं, कंपनी में हो या कफ़ील के पास हो, जिसके पास आप आए हो, उसी के पास काम करें, भले दो रुपया कम कमाएँ, लेकिन आप उसी के पास काम करें। वरना आपको इस तरह से मुश्किलें होगी, अगर आपको पुलिस पकड़ लेती है तो आपको जेल भी होगा, भारी भरकम जुर्माना भी भरना पड़ेगा और डिपोर्ट करके आपको भेज दिया जाएगा आपको मुल्क। आप अपने मुल्क चले जाते हो तो दोबारा आने का संभावना नहीं रहेगा, क्योंकि तीन साल का बैंड आपके ऊपर सऊदी से लग जाएगा। इसी के साथ दूसरी खबर है, मक्के से, सऊदी शहर मक्के में भारी बारिश लगातार दो तीन दिनों से बारिशें हो रही है तो उसमें एक गैर मुल्की ने डूब के मर गया है, बह के मर गया है, जो आप लोग थंबनेल में देखे होंगे और स्क्रीन पे भी देख रहे होंगे। बता दूं दोस्तों, ये गैर मुल्की बर्मा देश के रहने वाले था, जो तेज़ पानी के बहाव में बह के तकरीबन पाँच किलोमीटर दूर, दूरी पे जा कर के ये लाश मिला है, वो उसकी मौत हो गई थी। तो दोस्तों मैं यही कहूँगा, अभी सऊदी के अंदर हर सिटी में काफ़ी बारिशें हो रही है, यहाँ तक कि जद्दे, मक्का, रियाद, हर जगह बारिशें हो रही है। तो अपना सुरक्षा खुद करे, अपना सावधानी से रहे, कहीं बाहर ना निकले। अगर जहाँ पानी ज़्यादा बहाव है तो ना जाए।
यहाँ तक कि मैं बता दूँ कि अगर आपको ज़रूरत है तभी निकले और जहाँ पानी की बहाव ज़्यादा है वहाँ जाने की कोशिश ना करें। इसी के साथ मैं बता दूँ, ये मक्का और जद्दा में स्कूल मदरसे सब बंद कर दिया गया है सऊदी गवर्नमेंट ने। ये कह दिया है कि अभी जब तक बारिश की पानी इस तरह से रहेगी, बारिश होती रहेगी तो स्कूल मदरसे बंद रहेगी और उसका पढ़ाई ऑनलाइन कर दिया जाएगा, ऑनलाइन अभी हो रही है। इसी के साथ दूसरी अपडेट है, दूसरी खबरें हैं सऊदी रियाद सिटी से, जो पाँच पाकिस्तानी है गैर काम करते हुए पकड़ा गया है। वो काम कर रहा था ड्रग्स का, स्मोकिंग का सप्लाई, ड्रग्स का काम कारोबार कर रहा था, उसी दरमियान वो पकड़ा गया है तो उसको जेल हो गया है। पाँच पाकिस्तानी हैं, आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हो। तो दोस्तों मैं यही कहूँगा, आप लोग कोई उल्टा सीधा गैर कानूनी काम ना करें सऊदी में, क्योंकि यहाँ कानून बहुत ही ज़्यादा सख्त है। तो दोस्तों आज के कुछ ख़बरें यही था जो आप लोगों के साथ शेयर किया हूँ। आप लोग वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों में शेयर कर देना। और दोस्तों मैं बता दूँ, आप मेरा वीडियो देख लेते हो, आप लोगों से यही शिकायत है कि आप लोग वीडियो देख लेते हो लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो, नहीं लाइक करते हो। तो प्लीज़ आप लोगों से यही विनती है कि आप लोग हर रोज़ हर दिन अगर इसी तरह से सऊदी के या कहीं का भी ख़बर जानना चाहते हैं तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, तभी मैं आप लोगों को हर ख़बरें बताता रहूँगा, आप लोगों के साथ शेयर करता रहूँगा। तो आज के वीडियो इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।